जाहिंद इस्टुडेंट्स, I am Anjali Mishra, I am your Sanskrit teacher. Today I am going to teach about संग्या सब्दाह. संग्या सब्दाह, इस्टुडेंट्स, संस्क्रीट में तीन लिंग, तीन वचन वर तीन पूरुष होते हैं. संग्या सब्द के अंतरगर्ट, पुलिंग सब्द, इस्ट्रीलिंग सब्द और नपून्सक लिंग सब्द आते हैं. आए हम पुलिंग सब्द, इस्ट्रीलिंग सब्द और नपून्सक लिंग सब्द के कुछ उदाहरण को समझते हैं. पुलिंग सब्द, एक वचनम बालकह, दुई वचनम बालको, बहु वचनम बालकाह, इसी प्रकार नर और गज का भी रूप है इस्ट्रिलिंग सब्द, एक वचनम लता, दुई वचनम लते, बहु वचनम लताह, इसी प्रकार रमा और बालिका का भी रूप है इसी प्रकार छत्र और पत्र दोनों का रूप चलेगा इस्टुडेंट्स फलों के नाम पुलिंग, इस्त्री लिंग और नपुनसक लिंग होते हैं आए हम उनको सव धारन समझते हैं फल सब्द पुलिंग, जंबू मिन्स जामून, खर्जुरह मिन्स खजूर, रसालह मिन्स गन्न फल सब्द इस्त्री लिंग, लीचिका मिन्स लीची, राक्छा मिन्स अंगूर, करकटीका मिन्स ककडी फल सब्द नपुन्सक लिंग, नारंगम मिन्स संतरा, नारिकेलम मिन्स नारियल, दाडिमम मिन्स अनार, अमरित फलम मिन्स नासपाती, और कदली फलम मिन्स केला Students कुछ वस्तों के नाम पुलिंग, कुछ के इस्त्रे लिंग और कुछ वस्तों के नाम नपुन्सक लिंग होते हैं, आए हम उनको उचारण करते हैं, पुलिंग सक्द खडगः, डमरूह, स्यामपटः, रेखादंडः, मार्जकः, रसालः, दंडः, चसकः, चमसः, घटः, कुम्भः, मोदकः, ददिवटकः, प्रस्तरः, सूलः, पादपः, गुल्मः, प्रसादः इस्तिलिंग चत्रम, समाचार पत्रम, पत्रम, मिन्स चिठ्थी, पत्रम मिन्स पत्ता, आभुसडम, चक्रम, वस्त्रम, पुस्तकम, चित्रम, कलकम, त्रीडम, कपाटम, ओधनम, दीपम, आवरडम, कुथारम, क्रकचम, और कुटीरम करुपपँ थात्रम, पत्रम, पत्रम, काथि मुल्म, पत्रम, क्रकचम, पत्रम。 झाल झाल